जय श्री कृष्ण। प्रिय दर्शकों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं महालक्ष्मी जी के कुछ ऐसे मंत्र। इन मंत्रों को पढ़ने से महालक्ष्मी जी की कृपा होती है। कोई भी व्यक्ति इन मंत्रों का अगर पाठ करता है तो उसका उसके घर में लक्ष्मी जी का आगमन होता है, घर में धन धान्य से समन्वित होता है। इसलिए नित्य इन मंत्रों का पाठ करना चाहिए। मैं एक एक अक्षर करके आज ये मंत्र पढ़ाने वाला हूँ, आप इनको पढ़ लीजिए, बोलना सीख जाइए और नित्य इन मंत्रों का पाठ करना चाहिए। ग्यारह मंत्र हैं, नित्य ग्यारह मंत्रों का पाठ करना चाहिए। आइए प्रारंभ करते हैं। ऐसे ही कर्मकांड के मंत्र सीखने के लिए हमारे इस कर्मकांड सीखें यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जो भी आपकी जिज्ञासा हो जरूर लिखिएगा, मैं जरूर समाधान करूंगा। ये पहला मंत्र है, इसको कैसे पढ़ेंगे? इंद्र उवाच नमस्तेस्तु महामाये श्रीपीठे सुरपूजिते शंख चक्र गदाहस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते। कैसे बोलेंगे मंत्र को? नमस्तेस्तु महामाये श्रीपीठे सुरपूजिते शंख चक्र गदाहस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते। ये पहला मंत्र हो गया। दूसरा मंत्र कैसे पढ़ेंगे? नमस्ते गरुडारूढ़े कोलासुर भयंकरी सर्व पाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। कैसे पढ़ेंगे? नमस्ते गरुडारूढ़े कोलासुर भयंकरी सर्व पाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। तीसरा मंत्र कैसे पढ़ेंगे? सर्वज्ञ सर्ववरदे सर्वदुष्ट भयंकरी सर्वदुःखा सर्वदुःख हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। कैसे पढ़ेंगे? सर्वज्ञे सर्ववरदे सर्वदुष्ट भयंकरी सर्वदुःख हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। तो ये हो गया तीसरा मंत्र। चौथा मंत्र कैसे पढ़ेंगे? सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी भुक्ति मुक्ति प्रदायिनी मंत्र पूते सदा देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। कैसे पढ़ेंगे? सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी भुक्ति मुक्ति प्रदायिनी मंत्रपूते सदा देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। तो ये हो गया चौथा मंत्र। पांचवा मंत्र कैसे पढ़ेंगे? बिल्कुल ही सरल, धीरे धीरे। ऐसे ही इस YouTube channel पर आपको इतने ही सरल तरीके से मंत्र सिखाए जाते हैं। आप हमारे चैनल पर विजिट करके सारे वीडियो देख सकते हैं। पांचवा मंत्र कैसे पढ़ेंगे? आद्यंतरहिते देवी आद्य शक्ति महेश्वरी योगजे योग संभूते महालक्ष्मी नमोस्तुते। कैसे पढ़ेंगे?
आद्यंतरहिते देवी आद्यशक्ति महेश्वरे योगजे योग संभूते महालक्ष्मी नमोस्तुते। ये पांच मंत्र हो गए। छठा मंत्र कैसे पढ़ेंगे? स्थूल सूक्ष्म महारौद्रे महाशक्ति महोदरे महापाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। कैसे पढ़ेंगे? स्थूल सूक्ष्म महारौद्रे महाशक्ति महोदरे महापाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। इसके बाद में सातवां मंत्र कैसे पढ़ेंगे? पद्मासनस्थिते देवी परब्रह्म स्वरूपिणी परमेशी जगन्मातर महालक्ष्मी नमोस्तुते। कैसे पढ़ेंगे? पद्मासनस्थिते देवी परब्रह्म स्वरूपिणी परमेशी जगन्मातर महालक्ष्मी नमोस्तुते। इसके बाद में आठवां श्लोक कैसे पढ़ेंगे? श्वेतांबरधरे देवी नानालंकार भूषिते जगस्थिते जगन्मातर महालक्ष्मी नमोस्तुते। कैसे पढ़ेंगे? श्वेतांबरधरे देवी नानालंकार भूषिते जगस्थिते जगन्मातर महालक्ष्मी नमोस्तुते। इसके बाद में नौवां मंत्र कैसे पढ़ेंगे? महालक्ष्म्यष्टकम स्तोत्रम यह पठेद भक्तिमान नरः सर्वसिद्धिमवाप्नोति राज्यम प्राप्नोति सर्वदा। ये नौवां मंत्र है, इसका अर्थ भी सुन लीजिए। जो मनुष्य भक्तियुक्त होकर इस महालक्ष्मी अष्टका स्तोत्र का जो पाठ करता है वह सारी सिद्धियां और राज्य वैभव को प्राप्त करता है। इसलिए इन मंत्रों को जरूर पढ़ना चाहिए। इस मंत्र कैसे पढ़ेंगे? महालक्ष्म्यष्टकम स्तोत्रम यः पठेत् भक्तिमान् नरः सर्वसिद्धिमवाप्नोति राज्यम प्राप्नोति सर्वदा। इसके बाद में दसवां मंत्र कैसे पढ़ेंगे? एक काले पठे नित्यम महापाप विनाशनम द्विकालम यह पठे नित्यम धन धान्य समन्वितः। कैसे पढ़ेंगे? एक काले पठे नित्यम महापाप विनाशनम द्विकालम यह पठे नित्यम धन धान्य समन्वितः। आगे ग्यारहवां मंत्र कैसे पढ़ेंगे? त्रिकालम यह पठे नित्यम महाशत्रु विनाशनम महालक्ष्मीर्भवे नित्यम प्रसन्ना वरदा शुभा। कैसे पढ़ेंगे? त्रिकालम यह पठे नित्यम महाशत्रु विनाशनम महालक्ष्मीर्भवे नित्यम प्रसन्ना वरदा शुभा।
तो इस प्रकार ये 11 मंत्र हैं। इन मंत्रों को पाठ करने से सब प्रकार के शत्रुओं का नाश होता है, घर में लक्ष्मी का आगमन होता है, धन धान्य से समन्वित होता है। इसलिए नित्य इन मंत्रों का पाठ करना चाहिए। ऐसे ही तमाम मंत्र सीखने के लिए हमारे इस कर्म कांड सीखें यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा, जो भी जिज्ञासा हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।